इस वीडियो में हम देखेंगे साड़ी में फाल लगाना यह पल्ले का भागे यहां पर लेस लेगी हुई है यह नीचे का भागे इसमें हम यह बॉर्डर है नीचे की पूरी बॉर्डर के एंड में हम साड़ी की फाल लगाएंगे यह बॉर्डर का एंड आ गया है नीचे की और हम सीधा जो भाग है यह वो भाग है यहां से हम थोड़ा सा छोड़ देंगे 18 और फिर यहां से हम फाल लगाना नीचे की तरफ स्टार्ट करेंगे पहले हम फाल को ऐसे नाप लेंगे, वहां से रखके पूरी नीचे की साड़ी की लंबाई तक, जितनी फाल है, जितनी लंबी फाल है उतना हम नापेंगे, और इस तरह से फाल को हमने नीचे रखा है, वो साड़ी को उपर रखा है, थोड़ा सा पला फोल्ड करेंगे, और उस इस सिलाई मेशन से हम इसका एक टाका नीचे का लगा रहे हैं इसले लगा रहे हैं कि यह पक्का हो जाएगा और अगर यह कोई वर्क हैं मोती वाली साड़ी होती है तो वो इस तरह लगाने से आसानी से लग जाती है आप चाहें तो सुविदा के लिए अपने फाल उपर भी रख सकते हैं हम यह आपको निज्जे रखके लगाना बता रहे हैं इस तरह से हमें पूरी साड़ी की पूरी जितनी फाल है यहाँ तक हम साड़ी रखके बिल्कुल किनोर पे और सिलाई लगा देंगे सिलाई लगा देंके बाद हम इसमें फाल को हम चाहे तो कच्चा भी कर सकते हैं और फिर उपर बारिक्टा का हाज से लगा सकते हैं यह हमने पूरी सिलाई से नीचे की सिलाई में हमने फाल लगा दी है दोनों पल्ले और साड़ी का और फाल का मिला कर बराबर लगाना है इस तरह से अब हम आपको यह उल्टा भागे यह अंदर फाल है यह अब हम इस पर आपको हाज सिलाई लगाना बताएंगे अब हम यहां से दो तार का धागा ले करके और बारिक बारिक हम यहां पर टाक के भरेंगे इस तरह से यह हमने शिरुवात करी है और यहां से हम कोना लेके और आगे सिलाई हाज से टाक के भरेंगे यह हम बना कच्चा की लगा रहें आप चाहे तो पहले शाडी को कच्चा कर लें वाल के साथ बड़े बाड़े टाको से और फिर लगाएंगे तो आशानी से लगेगी इस तरह से अब में बाड़े टाके लगाते हुए और पूरी हम साड़ी को फॉल लगा देंगे आप चाहे तो साड़ी को थाली के उपपर या टेबल के उपपर रखकर भी लगा सकते हैं यह हम टेबल के उपपर आपको साड़ी को रखना बताया है और फिर लगा रहा है दो तार के धागे से लगा रहे हैं ताकि अच्छी मजबुत फाल लगे इस तरह से पॉल की सुई भी आती है बड़ी तो आप उस सुई से यह फाल लगाएंगे तो बहुत अच्छी लगेगी यह बिल्कुल हम बारिक बारिक टाके लेंगे यह पर इस तरह से यह देखिए यह बिल्कुल बारिक टाका है इसलिए दिखें नहीं गाँ यह पाल लगके अब इसे हम पूरे को हम इस तरह से पूरी फाल को हम बारिक टाग्ये लगा लगा के और हम लगा देंगे अब हम आपको यहाँ पर एक दूसरा दरीका और बता रहे हैं साड़ी की फाल को हम इस तरह पेरों में ले लेंगे और ऐसे हाथ से भी हम टाका लगा सकते हैं इस तरह ऐसे यह भी बहुत इजी तरीका है और बहुत जल्दी फाल लगती इस तरीके से यहां पर भी हमने कोना फोल्ड करा हुआ है और यहां पर हम यह फाल लगा रहे हैं यह एंड हो रहा है फाल का इस तरह से पुरी हमने फाल लगा दी है साड़ी में पुरी फाल लगके तैयार है और हम एंड में पक्ता कर देंगे टाका ताइकि यह खुले नहीं यह खुले लगके तैयार है ढішे दो और आर है फोला में dud話 है और घम्लाओ क हो आर बाई है झाल झाल